नमस्कार, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज की खबर। मध्यप्रदेश में शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा एक लाख रुपए की राशि मुआवजे के तौर पर कोरोना से मृतक परिजनों को देने की घोषणा की गई है। इस घोषणा के साथ ही मुआवजे की राशि को लेकर विवाद पैदा हो गया है। श्री सूरज जायसवाल जनता दल यू के प्रदेश अध्यक्ष ने मांग की है कि जिस प्रकार बिहार सरकार कोरोना से मृत व्यक्तियों के परिजनों को चार लाख रुपए का मुआवजा दे रही है, उसी तर्ज पर मध्य प्रदेश में भी कम से कम चार लाख रुपए का मुआवजा मिलना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि कोरोना से मृत व्यक्तियों को जिसको प्रशासन सेटिस्फाई कर रहा है उन्हीं को ही कोरोना से मृत व्यक्ति मानना गलत है। जिन जिन व्यक्तियों का कोरोना प्रोटोकॉल के तहत अंतिम संस्कार किया गया है उन सभी को कोरोना से मृत माना जाना चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि पहली लहर और दूसरी लहर का क्या तात्पर्य है? क्या पहली लहर में मरे हुए व्यक्ति कोरोना से पीड़ित होकर नहीं मरे थे? इसलिए पहली लहर और दूसरी लहर की जो शर्त रखी गई है उस शर्त को हटाया जाए और अभी तक जितने भी कोरोना से मृत हुए हैं उन सभी को यह मुआवजा दिया जाए। श्री सूरज जायसवाल ने कहा कि वह मृतकों के परिवार के साथ हैं। अगर मृतकों को सम्मानजनक उचित, उचित मुआवजा नहीं मिला तो जनता दल यू पूरे प्रदेश में मृतकों के परिवारजनों के साथ मिलकर एक वैध आंदोलन करेगी। मृतकों को उचित मुआवजा मिले इसके लिए संघर्ष करेगी।
आज मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी का बयान आया है और उन्होंने घोषणा की है कि प्रत्येक कोरोना से मृतक के परिजनों को एक लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। निश्चित तौर पे मध्य प्रदेश पूरे देश में सर्वाधिक टैक्स लेने वाला राज्य है, जो अपने राज्य के प्रत्येक नागरिक से हर चीज़ में सबसे ज़्यादा टैक्स ले रहा है। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करना चाहता हूँ कि जिस प्रकार बिहार में माननीय नीतीश कुमार जी की सरकार प्रत्येक मृतक के परिवार को, जो कोरोना से मृतक हुए हैं, उनके परिजनों को चार लाख रुपए का मुख्यमंत्री राहत कोष से मुआवजा दे रहे हैं, उसी बिहार की तर्ज पे मध्य प्रदेश के अंदर भी कम से कम चार लाख रुपए का मुआवजा दिया जाना चाहिए। एक लाख के मुआवजे के साथ भी शर्त जोड़ दी गई है कि सिर्फ दूसरी लहर के में जो मृत हुए हैं उनके लोगों को, उन मृतकों के परिजन को एक लाख रुपए दिया जाएगा। साथ ही साथ जिनको प्रशासनिक तौर पर कोरोना डेथ डिक्लेयर किया गया है उनके परिजनों को ही ये मुआवजा दिया जाएगा। मैं मुख्यमंत्री जी से निवेदन करना चाहता हूँ कि वे अपनी घोषणा में संशोधन करें। एक लाख का मुआवजा निश्चित तौर पर किसी तरह से भी बहुत ही कम है, नाकाफ़ी है, बेइंसाफ़ी है हमारे प्रदेश के नागरिकों के साथ। आदरणीय मुख्यमंत्री जी, कोरोना काल में लोगों ने अपने परिजनों का इलाज कराने के लिए अपने घर को, अपनी ज़मीन को गिरवी रख दिया, लेकिन फिर भी वो उसे बचा नहीं पाए। ऐसी स्थिति में ये राजधर्म है प्रदेश की सरकार का कि वो अपने नागरिकों के साथ खड़ा रहे और उचित मुआवजा दे। राजस्व अधिनियम में भी महामारी और प्राकृतिक आपदा में मृत व्यक्तियों को कम से कम चार लाख रुपए के मुआवजा देने का प्रावधान है। मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि आपने जो घोषणा की है उसमें संशोधन करें, कम से कम चार लाख का मुआवजा मिले। और कोरोना की पहली लहर और दूसरी लहर क्या होती है आप मुझे बताएं। कोरोना से मृत प्रत्येक परिवार को, चाहे वो पहली लहर में मरा हो या दूसरी लहर में मरा हो, उसके चार लाख रुपए दिया जाना चाहिए और प्रत्येक उस परिवार को मुआवजा मिलना चाहिए जिसके परिजन का कोरोना प्रोटोकॉल के तहत अंतिम संस्कार किया गया है। मैं जनता दल यू मध्य प्रदेश की तरफ से मांग करता हूं और हमने पत्र लिखा है आदरणीय मुख्यमंत्री जी को कि वो अपनी घोषणा में संशोधन करें। जनता दल यू मध्य प्रदेश पूरी तरह कोरोना काल में मृतक के मृतकों के परिवारों के साथ है और हम वचनबद्ध हैं कि हम उनके लिए न्याय की लड़ाई लड़ेंगे। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करना चाहता हूं कि वो अपनी घोषणा में संशोधन करें और बिहार की तर्ज पर प्रत्येक मृतक के परिवार को चार लाख का मुआवजा दें।
ये थी आज की खबर। और खबरों को देखने के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।